हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, सीज़न बदल रहा है। सीज़न बदलने के साथ साथ हमें अपने गार्डन की बहुत सारे ऐसे काम है जो कर लेने चाहिए। देखिए, टिकोमा का प्लांट है, ये बोरी में लगा हुआ है, साल भर हो गए हैं, ये बोरी फट रहा है। इसको मैं आज रिपोर्ट कर दूँगी। अगर आप के प्लांट भी रूट्स बाउंड हो रहे होंगे या आपको छोटे गमले से बड़े गमले रिपोर्ट करना हो, इस सितंबर महीना में कर लीजिए, अच्छा रहता है। सितंबर अब ख़त्म ही होने ही वाला है। सितंबर महीना में बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो हमें कर लेनी चाहिए। देखिए, ऊपर से बोरी फट रहे हैं और रूट्स बाउंड भी हो गया है। ये कटिंग से मैं लगाई हूँ। रोड साइड में बहुत सारे टिकोमा प्लांट हमारे यहाँ लगे हुए हैं, वहीं से मैं कटिंग लगाई थी, तीन तीनों ही लग गए हैं। देखिए, निकाल के दिखा रहे हैं, रूट्स बाउंड हो गए। इसको मैं अब बड़े गमले में रिपोर्ट कर दूँगी ताकि अच्छे से चले। मुझे टेरेस पर अच्छा लगता है बड़े बड़े पौधे लगाना है। देखिए, इस बकेट में लगा दूँगी, इसको कलर करके होल बना के रख ली हूँ। थोड़ा बड़ा गमला दे देती हूँ ताकि काफ़ी दिन तक चलेंगे, मुझे जल्दी जल्दी रिपोर्ट नहीं करनी पड़ेगी। और नीचे जो कूट और कागज़ हमारे घरों में आते रहते हैं ऑनलाइन सामान, उसको मैं छोटे छोटे टुकड़े करके रखती हूँ नीचे फिल करने के लिए। सूखे पत्ते भी इस तरह सुखा के रख लेती हूँ, नीचे फिल कर दूँगी। और मिट्टी भुरभुरी बनाना है और ताकि गमले भारी नहीं हो, क्योंकि बहुत बड़ा बाल्टी है, बकेट है। इसमें थोड़ा नीम खली मिला दे रही हूँ, गोबर खाद, और इसी मिट्टी में मिलाकर मैं रिपोर्ट कर दूँगी, क्योंकि इसमें खाद मैं हमेशा डालती रहती हूँ, इसीलिए मिट्टी ख़राब नहीं हुए हैं, चेंज नहीं करूँगी। इसी मिट्टी में मैंने खाद मिलाकर और डाल दूँगी, इसी में ही अच्छे से ग्रो होंगे। साल दो साल तक आराम से चलते रहेंगे, जब तक रूट्स बाउंड नहीं होंगे मैं दोबारा नहीं रिपोर्ट करूँगी। और इस सीज़न चेंज हो रहे हैं, इस महीना में बहुत सारे ऐसे काम होते हैं। देखिए, इसमें मिट्टी भर ली है और इसको डाल कर देखती हूँ, उसके बाद और मिट्टी भरूंगी। इसके रूट्स को मैं डिस्टर्ब नहीं करूँगी क्योंकि इसका रूट्स बहुत बारीक बारीक है, मोटा मोटा नहीं है, इसीलिए मैं रूट्स के साथ ही रिपोर्ट कर रही हूँ। ये बड़ा वाला टिकोमा प्लांट है, इसका छोटा वैरायटी भी आता है जो छोटे पॉट में आप लगा सकते हैं। येलो कलर का खिलता है, बहुत खूबसूरत लगता है और इसकी टहनी बहुत नाजुक होता है। अब इसको कटिंग से अभी भी लगाएंगे तो लग जाएंगे। देखिए, नीचे के सारे छोटे मोटे जो ब्रांच है उसको कटिंग करके मैं ऊपर ले जा रही हूँ। ऊपर ही घाना और बुशी करूँगी, नीचे से इस तरह लंबा डंडी जाएगा तो अच्छा लगेगा। ये बड़ा पेड़ बन जाता है, ऊपर येलो येलो कलर खिलता है तो बहुत खूबसूरत लगता है। लेकिन इसको फुल सनलाइट में रखा करिए, फुल सनलाइट में रहने वाला ये प्लांट होता है। चलिए फूल पानी एक बार भर कर दे देती हूँ, नीचे होल से गिरना ज़रूरी होता है, एक बार तो दे दूँगी, उसके बाद दोबारा चेक करके दूँगी। जब तक नीचे होल से पानी नहीं गिरे, पानी डालना ज़रूरी होता है। एक बार रिपोर्ट करने के बाद फुल पानी दीजिए, उसके बाद चेक करके पानी दीजिए दोबारा। इसमें परचुलुका मोसरोज प्लांट लगे हुए हैं। जैसे जैसे सीजन बदलते रहेंगे वैसे वैसे इनकी रौनक ख़त्म होती रहेगी। इस तरह जो भी पौधे खराब हो रहे हैं उसको खाली करके उसकी मिट्टी को फिर से दोबारा हम लोग रिचार्ज करेंगे। इसमें गोबर खाद, कंपोस्ट, और नीम खली सब मिलाकर देखिए तीन चार पॉट में है जो इस खिल नहीं रहे हैं, इसीलिए मैं इसको निकाल दे रही हूँ, खाली कर दे रही हूँ। बाकी जो पॉट में वो भी खिल रहे हैं उसको रहने दूँगी और इसकी मिट्टी को दोबारा से हम लोग गोबर खाद, कंपोस्ट, नीम खली, आपके पास जो भी है कंपोस्ट बनाते हो उस सबको मिलाकर इसको सुखाकर आप रख सकते हैं नए प्लांट लगाने के लिए। अगर आपके यहाँ बारिश हो रही होगा तो उठा कर छाया वाला जगह में रखिए, कीड़े वगैरह होंगे तो धूप में ज़रूर सुखाइए एक दो दिन तक। फुल सनलाइट में इसको मिट्टी को सुखा लीजिए और इसको स्टोर करके बोरी में भर के रखिए ताकि आप नए सीजनल प्लांट लगा सकेंगे। मिट्टी को हम लोग दोबारा रिचार्ज करने के लिए इसमें गोबर खाद, नीम खली, कंपोस्ट मिलाकर रेत, इसमें मैं फंगीसाइड भी मिला दे रही हूँ। फिर से मैं इसमें दोबारा प्लांट लगाऊँगी, इसीलिए इस मिट्टी को फेंकने से अच्छा है इसमें खाद वगैरह मिलाकर धूप में सुखाकर फिर से इसमें नए प्लांट लगा सकते हैं। अभी तो मैं इसको भर दूँगी ग्रो बैग में, क्योंकि हमारे यहाँ हर एक दो दिन में बारिश हो जा रही है। अगर आपके यहाँ बारिश नहीं हो रही होगी तो सुखा कर रखिए। अगर कीड़े वगैरह नहीं हो तो इस तरह बोरी में भी भर के रख सकते हैं डायरेक्ट। ये देखिए मैं इसको ग्रो बैग में भर कर साइड में रख दूँगी छाया वाला जगह में। जब धूप निकलेगी तो मैं इसको सुखा दूँगी, क्योंकि सुखाना भी ज़रूरी होता है। पुराने मिट्टी को जितना अच्छे से सूख जाएँगे और अच्छे रहेंगे, कीड़े वगैरह नहीं लगेंगे, फंगस उंगस नहीं लगेंगे। दोबारा जो प्लांट हम लोग लगाएँगे नए प्लांट अभी विंटर का, इसीलिए मिट्टी को सुखाना भी ज़रूरी होता है। चलिए जो प्लांट मैं निकाली हूँ उसको मैं कंपोस्ट बनाती हूँ, उसमें डाल दूँगी। पहले दोबारा से इसमें पानी डाल देती हूँ, अभी होल से नीचे नहीं गिरे हैं इसीलिए दोबारा फिर से एक बार पानी और डाल देती हूँ। जब तक नीचे होल से नहीं गिरे पानी डालना ज़रूरी होता है रिपोर्ट करने के बाद। देखिए इसको मैं कंपोस्ट बनाती हूँ, उसमें मैं डाल दूँगी, ऊपर से पुराना ही मिट्टी डालकर या कंपोस्ट वाले मिट्टी दोबारा से कंपोस्ट बनते रहेंगे। हम लोग एक तरफ कंपोस्ट भी बनाते रहते हैं, दूसरी तरफ कंपोस्ट बने हुए रहते हैं उसको यूज भी करते रहते हैं कि दो महीने तीन महीने में अच्छे से कंपोस्ट बन जाते हैं। देखिए आज ही मैं खाली की हूँ, ये कंपोस्ट बन गए हैं। तीन महीना हो गया था बोरी भर कर मैं रखी थी, आज थोड़ा सा धूप निकला हुआ है तो इसको मैं पल्ली पर डाल दी हूँ। जब बारिश आएगा उठाकर मैं साइड में रख दूँगी। अभी थोड़ा बहुत इसको धूप लगने देती हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ एक दो दिन में बारिश हो ही जा रही है। मौसम बहुत चेंज हो रहा है सितंबर महीने में। इसको भी उठाकर मैं छाया वाला जगह में रख देती हूँ, नहीं तो बारिश आ जाएँगे तो गीला हो जाएँगे। चलिए एक बार और चेक कर लेती हूँ, इसमें पानी नीचे से होल से गिरे हैं कि नहीं। देखिए इतने सारे मेरे पॉट खाली हो गए, सब अब विंटर का प्लांट्स लगेंगे, फ्लावर्स प्लांट हो, सीडलिंग करने के लिए सब पॉट खाली हो जाते हैं, समर का पॉट सब। देखिए नीचे से होल से पानी गिरने के लिए नीचे मैं ठिकरी लगा देती हूँ, और पत्थर के टुकड़े, ईंट के टुकड़े स्टैंड पर भी रख सकते हैं। अभी स्टैंड खाली नहीं है तो इस तरह छोटे छोटे मैं ईंट के टुकड़े इस तरह लगा देती हूँ ताकि पानी नीचे गिरे तो दिखाई भी दे और अच्छा भी रहेगा। देखिए अभी तक पानी नहीं गिरा है, एक बार और पानी डालना पड़ेगा। कैसा लगा मेरा वीडियो, अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा फ्रेंड, सब्सक्राइब करिएगा। अभी सितंबर महीने में इस तरह गार्डन में बहुत सारे काम होते हैं जो विंटर आने के पहले तुरंत कर लेनी चाहिए, जितने हो सके आप सितंबर महीने में काम ख़त्म करेंगे तो विंटर की तैयारी शुरू होने वाली है। एक महीने में तो विंटर आने ही वाली है। ये देखिए मेरे गुलाब भी खिल रहे हैं इधर, कितना खूबसूरत लग रहा है। प्रूनिंग करने के बाद इतने सारे ब्रांच आ गए हैं और इसमें खिल भी रहे हैं। ये अपराजिता भी देखिए खिलते जा रहे हैं। Thank you friends.